अस्सलाम दोस्तों, this is Ahsan Rizvi YouTube channel. उम्मीद है आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। और आज का जो हमारा vlog है वो है bahawalpur zoo के हवाले से। तो आज हम आपको अपना bahawalpur का zoo दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अपने भाई अहसन रिज़वी का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो अब मैं आपका वक्त ज़ाया नहीं करूँगा, चलते हैं bahawalpur zoo में। इस वक्त हम पहुंच चुके हैं bahawalpur zoo में और हम आपको बताते चलें इसकी कोई थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में कि ये सन उन्नीस सौ बयालीस में नवाब सर सादिक bahawalpur ने बनवाया था, ख़ुसूसन bahawalpur की आवाम के लिए। और इसका bahawalpur zoo का जो पुराना नाम है वो है शेर बाग, जो कि एक बड़ा बागरोब और एक बहुत खूबसूरत नाम था, जो कि वक्त के साथ साथ आने वाली गवर्नमेंट्स ने इसका काफ़ी अरसे के बाद नाम चेंज करके चिड़ियाघर में इसको कन्वर्ट कर दिया। तो नाज़रीन आए, हम आपको लेकर चलते हैं bahawalpur zoo का विज़िट करवाते हैं, तो मेरे साथ रहिएगा।
चुके हैं शेरों के घर के पास। ये सबसे पहले एक शेरनी के दो छोटे प्यारे प्यारे बच्चे हैं और जो कि बहुत ही खूबसूरत हैं और मुनफरिद हैं। ये हमारा बब्बर शेर है bahawalpur zoo का, जो कि शायद किसी वजह से नाराज़ है। तो अब हम आपको लेकर जा रहे हैं बंगाल टाइगर की तरफ। ये टाइगर सोना जो कि बहुत ही खूबसूरत और एक ह्यूज साइज का है।
अरे बच्चों, अब हम आपको दिखाएंगे bahawalpur में जो बेयर्स हैं उनकी बहुत ज़्यादा तादाद हो गई है और मौसम अच्छा होने की वजह से वो बहुत एंजॉय कर रहे थे, डांस कर रहे थे, खेल रहे थे और उन्हीं में से कुछ बेयर्स भूखे और प्यासे भी थे। आप देखें, हमारे साथ रहें। बहुत ही खूबसूरत बेयर्स हैं bahawalpur में। आपको जब भी मौका मिले आप ज़रूर आएँ bahawalpur zoo में। ये देखें भाई, एक बेयर तो बहुत आराम से सो रहे हैं। ये है bahawalpur चिड़ियाघर का ओल्ड एलिफेंट हाउस। बहुत अरसे से यहाँ पे एलिफेंट नहीं है। हमारा हुकूमत pakistan, हुकूमत punjab से रिक्वेस्ट है कि जल्द से जल्द यहाँ पे एक एलिफेंट का इंतज़ाम किया जाए ताकि bahawalpur के बच्चे बड़े सब उससे लुत्फ़ अंदोज़ हो सकें। तो अब हम आपको दिखाते हैं ग्रे लंगूर। ये देखें किस तरह से ये शरारतें करने में मसरूफ़ हैं। अभी हम अपने बच्चों को और भी बहुत सारे मंकीज़ दिखाएंगे। ये देखें कौन सा monkey आ गया है, अकेला बैठा हुआ है इस वक्त। ये देखें बच्चों किस तरह लाइन में जा रहे हैं तीनों मंकीज़। आप इनसे भी सीख सकते हैं कि लाइन में किस तरह से जाया जाता है। ओ हो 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 हो, ये monkey तो बहुत क्यूट है भाई।
गाइस ये देखें, bahawalpur चिड़ियाघर इंतज़ामिया ने भी ये लिख कर लगाया हुआ है यहाँ पे कई जगह पे और डिफरेंट जगहों पे आप देख सकते हैं चिड़ियाघर में डस्टबिन्स रखे हुए हैं। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चिड़ियाघर को साफ़ रखें, किसी भी जानवर के पिंजरे में कोई भी खाने की चीज़ या अशिया उसमें ना फेंकें और ना ही उनके पिंजरों को करीब जाएं, उनके पिंजरों के, ना उनको तंग करें। वो भी एक मखलूक है अल्लाह की। और आप देख सकते हैं कि चिड़ियाघर में इनके ही दम से रौनक है। आप लोग इनको देखने आते हैं, खुदारा इनको मत तंग करें।
हम पहुंच चुके हैं इस वक्त bahawalpur zoo की मेन कैंटीन पे, जहां से हमने आइसक्रीम ली है और आइसक्रीम बहुत मज़ेदार है, ठंडी है, मौसम की मुनासबत से है। आप जब आएँ आप भी ज़रूर यहाँ से आइसक्रीम खाएं। Zoo में बच्चों के लिए डिफरेंट एनवायरनमेंट के लिए, यहाँ पे एंटरटेनमेंट के लिए बहुत सारी चीज़ें नई इंस्टॉल्ड हुई हैं, जिसमें से एक जिराफा है ये, जो कि बहुत मज़ेदार है। बच्चों के लिए एक एलिफेंट भी इंस्टॉल किया गया है आर्टिफिशियल, जो कि एक झूले के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है।
प्यारे बच्चों, अब हम आपको मिलवाते हैं अपने खूबसूरत से दोस्त से। ये देखें, ये किस तरह से हमारे साथ बातें कर रहा है और किस तरह से हमारे साथ वॉक कर रहा है और रेस भी लगा रहा है। आप जब भी Zoo आएँ इसके करीब ज़रूर जाएं और इससे बातें करें, ये आपकी तमाम बातों का प्रॉपर जवाब देगा।
तो जी दोस्तों, आपको कैसा लगा bahawalpur का शेर बाग? उम्मीद है आपको बहुत अच्छा लगा होगा। और इसी के साथ अपने यूट्यूबर अहसन रिज़वी को इजाज़त दें, इस उम्मीद के साथ कि आप लोग अपना बहुत ख्याल रखेंगे। हम मिलेंगे इंशाल्लाह किसी और नेक्स्ट प्लेस पर और नेक्स्ट vlog में। तब तक के लिए अपने होस्ट अहसन रिज़वी को इजाज़त दें। अल्लाह निगहबान।